नमस्कार, मैं हूँ तेजवीर सिंह अलूना। सबसे पहले सभी पैरामिलिट्री सहित देशवासियों को मेरी तरफ से जय हिंद। आज मैं दिल्ली में हूँ और मेरी मुलाकात हुई है जो अपने भाई स्ट्रेस काउंसलर हैं लोकेश कुमार सिंह जी। थैंक यू भाई, नमस्कार। तो आज हम आपस में चर्चा करने वाले हैं कि स्ट्रेस के कारण आए दिन पैरामिलिट्री में जो आत्महत्या हो रही है, हम उसको कैसे रोक सकते हैं, हम अपनी बात सरकार तक, बल के अधिकारियों तक कैसे पहुँचा सकते हैं। लोकेश कुमार जी, आप स्ट्रेस काउंसलर का काम करते हैं और आए दिन मैं देखता हूँ वीडियो भी जारी करते हैं जो जवानों तक पहुँचती है। हमें और क्या करना चाहिए कि देश की फोर्स में पैरामिलिट्री जवान जो आत्महत्या करते हैं उस पर रोक लग सके। सरकार कर रही है प्रयास, बल्कि अधिकारी भी कर रहे हैं, सभी फोर्सेज कर रहे हैं, लेकिन सक्सेस नहीं हो पा रहे। लोग अपने साथियों को मार के आत्महत्या कर लेते हैं। तो हमें और आपका क्या विचार है इस पर?
देखिए सर, मैं आपसे स्पष्ट करना चाहता हूँ कि आत्महत्या एक मनोविकृति है और मैंने इस पे 10 साल से रिसर्च किया है कि अ, ये क्या कारण है कि किस वजह से लोग कर रहे हैं।
हम्म, ओके। हम्म,
सबसे बड़ी बात है कि मेंटल स्ट्रेस पे काम करना चाहिए।
हाँ।
मेंटल स्ट्रेस पे ये नहीं है कि एक जवान को ही होता है, एक अधिकारी भी होता है, उसको भी हो सकता है और हर संसार में जो जीव है उस को भी स्ट्रेस है किसी न किसी प्रकार से।
यस।
तो स्ट्रेस कोई ऐसी बहुत बड़ा चीज़ नहीं है कि जिसको ख़त्म नहीं किया जा सकता है। ज़िंदगी में हर जगह आपको तनाव है। आप जब कोई पैरामिलिट्री फोर्स में आता है तो भर्ती होता है, उससे पहले तीन लाख लोग बाहर गेट पे खड़े होते हैं, उसमें से एक बंदा सेलेक्ट होता है। अब मानते हैं 555 वैकेंसी आया है और 555 वैकेंसी में कम से कम पाँच लाख लोग आ जाएँगे, तो 555 ही वैकेंसी में वो क्वालिफाइड करते हैं जो मेंटल स्ट्रेस से फिट होते हैं।
ट्रेनिंग में इनको इतना मजबूत नहीं किया जाता कि मेंटल उनका जो लेवल है वो मानसिक लेवल बहुत मजबूत होना चाहिए।
देखिए, ये नहीं है कि आप ट्रेनिंग के एक हिस्सा है, पैरामिलिट्री फोर्स में ही है। आप एक समझ सकते हैं कि बक्सर के एक डीएम थे 2018 में, जो है बक्सर के वर्तमान में जो डीएम था, उस पद पे रहते हुए वो आके गाजियाबाद में आत्महत्या कर लेते हैं। तो वो इतने बड़े
कई बार उच्च अधिकारियों द्वारा परेशान करना, कैपेसिटी से ज़्यादा ड्यूटी लेना, समय पे छुट्टी ना मिलना, ये भी कारण कुछ रहे।
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आप की निगेटिव थॉट है ना, वो चीज़ आपको हरदम परेशान करती है।
यस।
और निगेटिव थॉट क्या है कि आप उच्च अधिकारी को क्यों लेके चल रहे हैं, या उच्च अधिकारी या सबको अपनी ड्यूटी है। ये नहीं है कि एलआरपी में उच्च अधिकारी भी होते हैं या जवान भी होते हैं, सबको एक समान एलआरपी करता है।
यस।
तो स्ट्रेस तो कहीं भी हो सकता है। तो इसलिए स्ट्रेस पे हम ये स्ट्रेस को ख़त्म करना है सबसे पहले कि हम जिसके पास बैठ रहे हैं, हमारी संगत जिसके पास है, वो निगेटिव थॉट वाला ज़्यादा है आज की डेट में।
यस।
भड़काने वाले हैं। कुछ लोग कहते हैं, आप देखिएगा, बात पराया देखा है, अरे नौकरी छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, नौकरी छोड़ के चले जाओ।
अच्छा, कई बार ऐसा होता है, हाँ, वो खुद नहीं छोड़ते, दूसरे को छुड़वाते हैं, नेगेटिव थॉट हो गया।
वो खुद नहीं छोड़ते हैं और दूसरे को छुड़वा देते हैं। हाँ।
कई बार ऐसा देखा गया कि ड्यूटी के लिए बंदे चाहिए 120, लेकिन वहाँ पे बंदे होते हैं 50। जो बंदे और होते हैं, जैसे मैन पावर और होती है, उनका दुरुपयोग होता है। अगर उनका दुरुपयोग ना हो, सारे बंदे बॉर्डर पर या ड्यूटी के लिए लगा दिया जाए तो ड्यूटी पूरी होगी, बंदे का स्ट्रेस नहीं होगा, उसको नींद भी पूरी होगी और उसको टाइम पे छुट्टी मिलेगी। क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, इस पे सर मैं एक एक चीज़ बता रहा हूँ।
हम्म,
कहावत है कि हमारा उतना ही दायरा होना चाहिए जिस दायरे में मतलब काम करना चाहिए। कोई भी अगर जवान है, स्ट्रेंथ जब सरकार ने निर्धारित की है, उस स्ट्रेंथ को फुलफिल करना उस जो भी अधिकारी हैं, जो भी जो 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 अपना असिस्टेंट कमांडेंट हैं या कोई भी, उनकी जिम्मेवारी बनती है कि अपने स्ट्रेंथ को हम पूरा रखें।
हाँ कंसर्ट कमांडिंग अफसर की जिम्मेदारी।
लेकिन
जवानों के लिए क्या संदेश देना? अब हम दोनों भाई मिले हुए हैं, आप भी काम कर रहे हैं, हम भी प्रयासरत हैं, वीडियो जारी करते हैं, लोगों से मिलते हैं। अपने जवानों के लिए क्या पॉजिटिव संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, हमारा जो 10 साल का तजुर्बा ये कह रहा है कि जवानों की जो बेसिक नीड्स है, वो सबसे पहले है पेंशन।
पेंशन तो मिलनी चाहिए हम लड़
उस पेंशन पे, वो भी पेंशन में देखा जाए जो भूतपूर्व हैं या वर्तमान में है, जो भूतपूर्व है उनको भी पचास परसेंट दिया जा रहा है।
यस मेरे मुझे खुद कम मिल रही है।
जी, पचास परसेंट मिला है, जबकि एक central arm police force union of the India है, तो वो खुद कह रही है अपने गजट के अनुसार, तो उसमें आपको पचहत्तर परसेंट मिलना चाहिए, क्योंकि आर्मर्ड फोर्स है आप। आपके पास बीएसएफ के पास तोप, टैंक सब कुछ है।
सब कुछ है।
आप पाकिस्तान बॉर्डर देखती है, चाइना बॉर्डर आईटीबीपी देखती है, बांग्लादेश और वो बॉर्डर वो देखती है, नेपाल देखती है, ऐसे भी देखती है, असम राइफल देख रही है।
एसएसबी है आईटीबीपी हो गई। हाँ
तो देखिए, ये चीज़ सबसे बड़ी चीज़ है कि ये जो डिप्लोमेसी है, ये ऐसे आ, हमारे मुझे मुझे जो लगा कि पैरामिलिट्री फोर्स को धीरे धीरे क्रिटिसाइज किया गया।
हम्म। यस।
ये या ये कांग्रेस की पार्टी ने की थी 2014 में, 2011 में। ए, नहीं नहीं, सब जगह की मैं बात नहीं कर, देखिए हम देखिए हम निदान निकालते हैं, हम हर मतलब कोई भी मतलब आप ये समझ लीजिए कोई भी समस्या है उसका समाधान निकालते हैं, हम समस्या पैदा नहीं करते।
पार्टी तो सभी एक जैसी रही हैं। जो नौकरी कर रहा है, वर्दी लगा रहा है, वो तो आवाज़ नहीं उठा सकता। लेकिन हम जो लोग हैं जो रिटायर्ड हो गए, हम सड़कों पर प्रदर्शन करते हैं, मीडिया के थ्रू आवाज़ उठाते हैं, लेकिन सरकार पर असर नहीं पड़ता।
ये सब
अभी कुछ देखने में सुनने में आया कि राजस्थान वगैरह में पेंशन जारी कर दी है, तो ऐसा केंद्र सरकार को भी ऐसा करना चाहिए।
देखिए, मैं आपसे स्पष्ट कहना चाहता हूँ, मैं ना सरकार का सगा हूँ, ना किसी के उपकार का सगा हूँ। मैं सगा हूँ तो जवान और किसान परिवार का सगा हूँ, क्योंकि मेरे फादर किसान हैं और ज, हाँ, और आप भी जवान परिवार से हैं, तो जितने भी सेंट्रल तो वही मैं वही मैं बोल रहा हूँ ना कि आप भी खुद जवान रहे हैं, तो सेंट्रल आर्म पुलिस को सबसे बड़ी चीज़ है कि उनके नीड्स को, बेसिक नीड्स जो हैं वो सबसे पहले पेंशन जो है, सरकार या क्रिटिसाइज कर रही है, तो इसी के चलते मैंने सबसे पहला उद्देश्य ये काम किया कि मैं माननीय उच्च न्यायालय में चला गया, दिल्ली हाई कोर्ट।
सभी हम भी उसी से हैं। नहीं नहीं, मैं तो फोर्स का सदस्य रहा हूँ छब्बीस साल। लिखे थे सर, पेंशन मिलनी चाहिए पैरामिलिट्री जवानों को।
ज़रूर मिलनी चाहिए सर।
तो बहुत सारे लोग आवाज़ उठाते हैं, सरकार सुनती नहीं, और ये मंत्री और एमपी एमएलए को पेंशन देते हैं दो दो,
हिसाब से ये ये मंत्री और एम एल ए को तो पेंशन दो दो मिलती है और तो तीन बार बन जाए तो तीन बार मिलती है।
जो
जो सरकारी जो सरकारी एम्प्लॉई है उसकी भी पेंशन काटनी काटी जा रही है।
जबकि वो तो पैसे वाला होता है।
देखिए
तो मेरा यही कहना है कि भाई पेंशन जो है बेसिक नीड है, इनका मोराल डाउन होता है कि हमें तो पेंशन भी नहीं नौकरी के बाद, और ये भी एक कारण है आत्महत्या का। और बहुत सारे रीज़न रहे हुए हैं, वो डिपेंड करता है कि हम किस परिस्थितियों में वहाँ पे जॉब कर रहे हैं, वहाँ का कमांडिंग अफसर कौन है, टाइप ऑफ़ ड्यूटीज़ कौन है, छुट्टी किस समय मिल रही है। कई बार पारिवारिक कारण भी रहते हैं जिसके कारण जवान आत्महत्या करते हैं।
देखिए देखिए मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहता हूँ, संसार में हर किसी को समस्या है।
हाँ, आप कह रहे थे कुछ? यस।
वो जवान हो या अधिकारी हो, सबको समस्या है। कमांडिंग अफसर ऐसा नहीं है कमांड के लिए बढ़ना है तो कमांड भी करना है, उसको ड्यूटी करना है, आगे उच्च अधिकारी को भी रिपोर्ट करना है।
हाँ, उसको भी समस्या है।
जो जवान है उसको भी किसी न किसी को करना है। सबको एक एक सिक्के के एक पिरोए हुए धागे में है सब लोग। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है, देखिए दुर्भाग्य रहा इस देश का, मैं नहीं करना चाहता, मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से प्रभावित हुआ था।
हम्म। हम्म।
सत्रह से मैं साफ खोल के खुल्लम खुल्ला बोलता हूँ और जो भी है वो सही बोलता हूँ, क्योंकि उनसे मैं प्रभावित पूरे देश को मैं देख रहा हूँ आज के डेट में।
हम्म।
पेंशन का समुचित व्यवस्था इसलिए नहीं बना है कि जो पहली सरकार थी उन्होंने एएसआई पद थोपा, ठीक है, हाँ, जिसको अर्धसैनिक बोला गया उसको सीएपीएफ कर दिया गया।
जबरदस्ती थोपा ये सही है। हाँ, रैंक में भी गड़बड़ कर दिया है।
समझ रहे हैं मेरी बात?
अच्छा, बीएसएफ में और इसमें बाईस बाईस साल तक आदमी ये भी एक हतोत्साहित होता है, सिपाही रहता बाईस साल तक।
देखिए एक देखिए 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 मैं आपको अभी तो ये हम पेंशन पे कर रहे थे, जब प्रमोशन की बात आती है, प्रमोशन एक ऐसा मतलब धन कहा जाए कि प्रमोशन एक ऐसा मतलब बन गया है कि किसी को अपने से मतलब है, स्वयं से कोई प्रमोशन में प्रमोट हो या ना हो, ये कोई मतलब नहीं।
अब हाँ, उससे कोई मतलब नहीं।
आज समझिए बीएसएफ में और सीआरपीएफ में कैडर रिव्यू का कार्य प्रगति पे है, ये हम पेपर में बहुत दिनों से सुनते हैं।
हम्म। अच्छा, ऐसा है देखो, अगर कोई स्टैंड कमांडेंट भर्ती होता है, वो छः सात साल आठ साल में उसको पहला रैंक मिल जाता है डिप्टी कमांडेंट। लेकिन अगर कोई सिपाही भर्ती हुआ, इन्होंने लेस नायक नायक तोड़ दिया, तो उसको हवलदार मिलने में बाईस साल लग जाते हैं। मतलब रैंक, हम कोई जो सिपाही भर्ती हो रहा वो कोई आपसे अफसर का रैंक थोड़ी मांग रहा, वो अपना नेक्स्ट रैंक मांग रहा, तो उसको समय से मिलना चाहिए। वो बीस साल में तो वो कमांडेंट बन जाते हैं, स्टैंड कमांडेंट होते हैं। इस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए देखिए सबसे बड़ी चीज़ है, आज के डेट में असिस्टेंट कमांडेंट 2004 के जो भर्ती हैं सीआरपीएफ में, उनको भी रैंक नहीं लगा है, उनका भी जो है अभी तक डीओपीटी विभाग में गृह मंत्रालय में फाइल पड़ा हुआ है।
हम्म, हम्म।
जो आईटीबीपी में डीसी रैंक के अधिकारी हैं, जो 2012 के लमसम जो है असिस्टेंट कमांडर से डीसी बने हुए थे, अभी भी उनकी प्रमोशन नहीं हुई है, डीओपीटी में पड़ी। सबसे बड़ी चीज़ है, कहावत है ना कि जो लोग एसी में बैठे हुए हैं, समझ रहे हैं मेरी बात, जो लोग एसी में बैठे हैं उनको अपने से मतलब है।
हाँ, हम्म, समझ गया। बाकी किससे मतलब है?
सबसे पहले काम होना चाहिए कि central arm police force ministry बननी चाहिए भारत में।
हम्म।
जैसे आपको नीति आयोग बनाया गया था, वैसे जिस दिन मिनिस्ट्री बन जाएगी central arm police force ministry, और वर्तमान में मैं सीआरपीएफ के डीजी साहब को मैं देख रहा हूँ, इतने सज्जन इंसान है, सी आईटीपी के डीजी बहुत मतलब संजय अरोड़ा साहब है, इतने बढ़िया अफसर हैं जो जेन्युइन काम कर रहे हैं।
हाँ, पंकज कुमार साहब बीएसएफ के भी अच्छा काम कर रहे हैं।
तो मैं यही
पंकज साहब बीएसएफ के तो रोज बॉर्डर पे ही घूम रहे हैं।
हाँ, तो देखिए सबसे बड़ी चीज़ है, एक चीज़ और आप जब आप कह दिए पंकज साहब के बारे में, मैं भी एक रिसर्च करता हूँ तो मुझे पता चलता है, कोई भी डीजी महोदय अगर आते हैं किसी भी पैरामिलिट्री फोर्स में, कम से कम उनका कार्यकाल पाँच साल होना चाहिए।
हम्म, हम्म। हाँ, एक तो कार्य उनको समय बहुत कम मिलता है ताकि वो, हाँ।
दो साल में दो साल में छः महीने से साल भर बॉर्डर विज़िट कराते हैं ये एमएच वाले।
हम्म, हम्म।
और वो अधिकारी बॉर्डर पे घूमते घूमते सिस्टम को समझते समझते लेट होता है और डेढ़ साल में पूरा वो करते करते दो साल जब पूरा होने वाला तब रिटायर हो जाता
फिर वो रिटायर हो जाता है। एक लास्ट पॉइंट है, अपने जो ट्रेडमैन भाई हैं जो फोर्थ क्लास भर्ती होते हैं, जैसे खाना बनाने वाला हो गया, स्वीपर हो गया, और ये मतलब जो ट्रेडमैन फोर्थ क्लास हैं, इनको प्रमोशन नहीं है, इनका भी बड़ा हतोत्साहित होता है, इनका मतलब इनको प्रमोशन मिलना चाहिए इनको भी।
देखिए अभी सी I S F में प्रमोशन किया है।
वो सब आप हमारी आपकी आवाज़ उठाने का नतीजा है।
हाँ हाँ सी I S F में जो है प्रमोशन हुआ है। आप बहुत बेहतर काम करते हैं और मैं मैं जो हकीकत है वो मैं बता रहा हूँ।
अरे नहीं वो
ये पूरे भारत देख रहा है। सी I S F में जैसा काम हुआ है वैसे पैरामिलिट्री फोर्स में अन्य विभाग में होना चाहिए।
होना।
क्योंकि देखिए सबसे बड़ी चीज़ है हमारे बच्चे जो भी हैं या किसी के बच्चे हैं अगर कोई आदमी जूनियर लेवल पर भर्ती होता है तो उसके बच्चे पूछते हैं कि मेरे पापा क्या है?
हम्म। पर क्या प्रमोशन क्या हो?
तो कांस्टेबल है। मेरे पापा क्या है? तो हेड कांस्टेबल है। क्या है? तो ए एस I है।
ये एक मोराल आपके लिए आदमी को मतलब एक फीलिंग आती है अंदर से करने की।
देखिए देखिए सबसे बड़ी चीज़ है जो कैडर रिव्यू होता है मैं साफ़ स्पष्ट बोलना चाहता हूँ। कैडर रिव्यू में कोई भी कैडर रिव्यू होता है उसमें जो जवान है उनके पूरे मोराल वैल्यू को देखते हुए समुचित व्यवस्था के लिए किया जाता है जिसमें उनकी नेक्स्ट प्रमोशन जल्दी हो सके। सबसे पहले तो एएसआई पद खत्म होना चाहिए। मैं तो एएसआई पद जो है वो आपको स्टेट पुलिस का है ज़बरदस्ती थोप दिया गया।
हाँ वो तो गलत दे दिया।
तो सबसे मैं आपको एक ही बात बोलूँगा सौ बात का एक बात जब जिस दिन आपको central arm police force ministry बन जाएगी नीति आयोग की तरह जैसे बनाया गया था सबसे सौ बीमारी का जड़ खत्म हो जाएगा।
जड़ खत्म। तो जिस दिन ये मिनिस्ट्री बन जाएगी उस दिन काफ़ी हद तक हम सक्सेस हो जाएँगे। तो आज का मुद्दा यही था कि जवान इसका स्ट्रेस कैसे कम किया जाए ताकि वो आत्महत्या न करे, जवानों को पेंशन मिलनी चाहिए और जो ट्रेडमैन अपने भाई हैं, फोर्थ क्लास लोग हैं, उनको भी रैंक मिलनी चाहिए। तो सरकार काम कर रही है, महानिदेशक जो बहुत सारे अच्छा काम कर रहे हैं, हो सकता है हमारी वीडियो उन तक पहुंचेगी तो उन पर और असर पड़ेगा।
एक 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 लास्ट बात मैं आपसे कहूँगा कि जितने भी ये मामले जो चल रहे हैं जो भी मामले अभी घटित हो रही है हमने सब पे कोर्ट केस किया है।
एक पता। हम्म। हाँ। हम्म।
एमएससीपी को मामले पे भी मैंने कोर्ट केस कर दिया है वकालतनामा ये सब देश में भी दे दिया सब।
मतलब सरकार सोई रहती है, हर चीज कोर्ट केस से मिलती है, बिना मांगो कुछ नहीं मिलता, कोर्ट से मिलता है।
देखिए कहावत है न्यायपालिका कार्यपालिका पे काम करने के लिए बनी है। जब न्यायपालिका कार्यपालिका काम नहीं करेगी तो न्यायपालिका के पास हम जाएँगे। और मेरा उद्देश्य साफ़ मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ।
न्यायपालिका सरकार के दबाव में काम करती है।
देखिए न्यायपालिका जो है वो किसी के दबाव में काम नहीं करती।
हम्म।
जब हम तो कहते हैं कि इस पे जो है हमारे हमारे डिसीज़न पे डिसीज़न हो गया रहता पेंशन वाले मामले पे और मैं पूरे भारतवर्ष के सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के जो भी लोग हैं अधिकारी हैं या जवान हैं उनके वेलफेयर के लिए अगर मुझे कहीं भी बोलना पड़े चलना पड़े तो मैं चलने के लिए तैयार
हम भी तो साथ हैं भाई, पूरी हम हम फोर्स का नमक, फोर्स का अन्न खाया, इस देश के लिए अन्न खाया, तिरंगा भी है हमारा, तो हम भी तैयार हैं आपके सहयोग के लिए।
देखिए देश को अगर मज़बूत करना है तो सबसे पहले जवान को मज़बूत आप यूक्रेन को देखिए यूक्रेन रसिया को देखिए। एक छोटा सा यूक्रेन रसिया जैसे बहुत बड़े कंट्री को चौवन दिन, आज पचपन दिन हो गए, पचपन दिन तक लड़ रहा है।
पचपन दिन तक लड़। तो एक जो सैनिक है वो देश की रीढ़ की हड्डी होता है। हमें अपने देश के सैनिकों को मजबूत करना चाहिए, उनका स्ट्रेस दूर करना चाहिए और जो उनको पेंशन वाला मुद्दा है, पेंशन तो ज़रूर मिलनी चाहिए, तभी उनका मोराल अप होगा और समय से उनको पदोन्नति भी मिलनी चाहिए।
चाइना बॉर्डर पे, चाइना बॉर्डर पे आपको लास्ट हम बोल देते हैं आपको, चाइना बॉर्डर पे ये पैरामिलिट्री फोर्स का दिन है कि डोकलाम में जो कांड हुआ उसके बाद ये सभी डर गए।
चाइना
चा, आज चाइना डरता है भारत से इसलिए कि हमारे सैनिक मजबूत हैं, उनके मोराल मजबूत।
चाइना डरता है भारत से क्योंकि हमारे देश के सैनिक मजबूत हैं। मैं सभी देश के सैनिकों को सैल्यूट करता हूँ। जय हिंद, नमस्कार।